समाजवादी पार्टी के संरक्षप मुलायम सिंह यादो का सुमबार को निधन हो गया 82 साल के मुलायम यूरीन इंफेक्शन के चलते 26 सितंबर से गुरुकराम के मेदानता अस्पताल में भरती थे अखिले सियादों ने समाजवादी पार्टी के ट्विटर हंडल पर मुलायम के निधन की जांकारी दी है सभाई में मंगलवार को मुलायम का अंतिम संसकार किया जाएगा मुलायम को 2 अक्टूबर को ऑक्सिजन लेवल कम होने के बाद ICU में सिफ्ट किया गया था मेदानता के पियारों ने बताया था कि मुलायम सिंग को यूरीन इंफेक्शन के साथ बलड प्रिसर की समस्या बढ़ गई थी इस्थिती में सुधार नहीं होने पर डॉक्टरों ने उन्हें वेंटिलेटर पर सिफ्ट कर दिया था 22 नमबर 1949 के सफ़ाई में जन्मे मुलायम सिंग यादों की पढ़ाय लिखाई इटावा फतेहवाद और आगरा में हुई मुलायम कुछ दिन तक मैनपुरी के करहल में जैन इंटर कॉलेज में प्रधान अध्यापक भी रहे पाँच भाई बहनों में दूसरे नमबर मुलायम सिंग को दो साधिया हुई पहली पत्नी मालती देवी का निधन 2003 में हो गया था अखिलेज यादो मुलायम की पहली पत्नी के बेटे हैं उनके निधन पर राजनेताउस लेकर आम लोगों तक दुख जताया है तीन बार यूपी के मुख मंत्री योशात बार सांसद रहे जवानी के दिनों में पहलवानी का सौक रखने वाले मुलायम सिंग ने 55 साल तक राजनीती की मुलायम सी 1967 में 28 साल की उमर में जसवंत नगर से पहली बार विधायक बने जबकि उनके परिवार में कोई राजनीत बैक्राउंड नहीं था पाथ दिसंबर 1989 को मुलायम सी पहली वार उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री बने बाद में वो दो बार प्रदेश के सीम रहे पुरिदेश के छोटी बड़े राजनेताओं का मुलायम सीम यादों के प्रति गाउन के परिवार के प्रतिशन धान जली त्लगातार आ रही है